जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहों की चाल निरंतर स्थिति से बदलती रहती है, जिसकी वजह से राशि चक्र की सभी बारह राशियाँ प्रभावित होती हैं। यदि कोई ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करता है तो इसके कारण सभी बारह राशियों पर अच्छा और बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। आपको बता दें कि 13 फरवरी 2020 को सूर्य अपनी राशि बदलकर कुंभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं, जिसकी वजह से राशि चक्र की सभी 12 राशियों पर इनके जीवन पर कुछ ना कुछ प्रभाव देखने को मिलेगा। आखिर ये परिवर्तन आपके जीवन में कैसा बदलाव लेकर आया है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। वैसे तो फरवरी के महीने में सभी नौ ग्रहों में से पांच ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करेंगे, जिनमें बुध, शुक्र, मंगल, सूर्य और चंद्रमा हैं। इन ग्रहों के राशि परिवर्तन के चलते कई राशियों पर शुभ प्रभाव देखने को मिलेंगे तो कई लोगों पर अशुभ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि के बारे में कि सूर्य के राशि परिवर्तन का कन्या राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इस वक्त सूर्य शनि की राशि मकर राशि में है और 13 फरवरी 2020 को ये मकर राशि को छोड़कर सूर्य की राशि कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। आपको बता दें कि सूर्य को सभी ग्रहों का राजा माना जाता है। सूर्य 30 दिनों के अंतराल में एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं, या फिर यूं कहें कि सूर्य अब 30 दिनों तक कुंभ राशि में ही रहेंगे। तो आइए जानते हैं सूर्य के इस राशि परिवर्तन का कन्या राशि के जातकों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, कन्या राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति सूर्य के राशि परिवर्तन से बहुत मजबूत बनेगी। कोर्ट कचहरी के मामलों से आपको छुटकारा मिलेगा, अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। अगर कोर्ट में कोई मामला अटका हुआ है तो वो जल्दी ही खत्म हो जाएगा और फैसला आपके पक्ष में आएगा। समय अगर आप कहीं भी निवेश करना चाहते हैं, व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं, शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं, तो ये समय आपके पक्ष में रहेगा। आप कोई भी काम बेझिझक होकर कर सकते हैं। दोस्तों, सूर्य का गोचर आपकी राशि के छठे स्थान पर हो रहा है, जो कि आपको आपके विरोधियों से बचाकर रखेगा, आपके विरोधियों को कमजोर बनाएगा। दोस्तों, सूर्य का आपकी राशि के छठे भाव में आना आपको मान प्रतिष्ठा और बड़े धन लाभ करवाता है। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।